नमस्कार दर्शकों आपने कभी सोचा है कि घर के बड़े बुजुर्गों घर की चारो दिशाओं में कोई न कोई पौदा क्यूं लगाते थे आपको जानकर हैरानी होगी कि इन पौदों में ग्रह दशाओं को ठीक करने की छमता होती है इसलिए बड़े बुजुर्गों को घर की चारो दिशाओं में अलग-अलग पौदे लगाने अच्छा लगता था आज हम आपको बताएंगे कि ग्रहों के शांती के लिए घर में लगाये जाने वाले इन पौदों के बारे में संफूर जानकारी तो आईए इस विशे में हम अस्ट्रोलोजी की जानकारी को आपको बिस्तार रूप में बताते हैं दशकों मैं आपको बतादू कि अगर आपकी कुंडली में ब्रस्पती दोश है तो घर के पिछले हिस्से में केले का पेंड लगाना चाहिए ये पौदा ब्रस्पती देवता का सरूफ होता है इसलिए केले का पौदा लगाने से कुंडली में ब्याप्त ब्रस्पती का दोश भी समाप्त हो जाता है साथी साथ धनसंबंदी परेशानियों से राहत पिलती है अगर कुंडली में चंद दोश हो तो घर के बीचो बीच आंगन में हर सिंगार का पौदा लगाना चाहिए इस पौदे को घर के बीचो बीच या पिछले हिस्से में लगाने से आर्थिक संपन्नता प्राप्त होती है लेकिन इसकी देख भाल में लापरवाई न परते हैं क्योंकि इस पौदे की सुख जाने से मन मस्तिस्क पर नाकारात्मक प्रभाव पड़ता है अगर कुंडली में शुक्र दोश हो तो घर के आंगन में तुलसी का पौदा लगाए ऐसा करने से घर में नाकारात्मक उर्जा दूर हो जाती है और साकारात्मक उर्जा का संचार होता है साथी घर परिवार के सभी सदस्यों के जीवन में सुक्सामिर्दी का बास होता है ध्यान रखें जिनका शुक्र ग्रह कमजोर है उन्हें नियमेत रूफ से शाम को तुलसी के आगे दीप प्रजलित करना चाहिए अगर कुंडली में राहु केतु का दोश हो तो घर में अनार का पौदा लगाना चाहिए इसे राहु केतु के नाकारात्मक प्रभाव को कम किया जा सकता है बास्तु शासर के अनुसार घर के सामने अनार का पेड लगाना शुबता लेकर आता है इसके अलावा अगर निमित रूफ से प्रतेक सुम्बार को अनार के फूल को शेहद में डूवो कर भगवान शिप को अर्पित किया जाए तो इससे बड़ी से बड़ी मुश्किल आसानी से दूर हो जाती है अगर कुंडली में शनी 200 तो घर में शमी का पेड लगाना चाहिए मानेता है कि शमी में सभी देवताओं का बास होता है और इस पेड का संबंद शनी महराज से भी है इसलिए बास्तुशास्तर के अनुसार शमी के पौदे को घर के मुख्य द्वार के बाई वोर लगाना चाह साथी निमित रूफ से शमी के नीचे सरसो के तेल का दीपक जलाएं इससे शनीदेव की करपा बनी रहेगी और बिकरते कारे भी बनने लगेंगे अगर कुंडली में बुध शनी और ब्रस्वती ग्रह दोश का है तो पीपल लगाना चाहिए माने ता है कि पीपल की निमित पूजा करने जल चलाने और परिकर्मा करने से संतान दोश नस्थ होता है और विमारियों से निजात मिलती है लेकिन ध्यान रखें कि पीपल का बोंसाई पेड़ घर के पिछले हिस्से में लगाएं तो ये उन्नती एवं लोगों के सास्त को बेहतर बनाये रगने में सायक होता है अगर कुंडली में सूरी और मंगल का दोश हो तो घर में गुडहल का पौदा लगाना चाहिए ये पौदा सूरी और मंगल ग्रह से जुड़ा है मानेता है कि मंगल ग्रह को पुरसन करने के लिए पवन सुथ को गुडहल का फूल अर्पित करें साथी सूरीदेप को जल अर्पित करते समय उसमें गुड़हल का फूल डाल कर अर्ग दें ऐसा करने से जातक को अत्यन तिलाब होता है और बास्तु दिश्ट भी दूर होता है गुड़हल का पौदा घर में कहीं भी लगा सकते हैं ये अत्यन तिलाब कारी माना जाता है जिससे की आपको हमारी सभी वीडियोस का अपडेशन मिलता रहे नेक्स्ट नाइन स्पिचो से रज़त की रिपोर्ट